Nahi Maani स्वामी की बाता, भार्या सु बन बैठी माता, अब क्या करे विधाता, हो अब क्या करे विधाता। जय सिया राम मित्रों, आज का प्रश्न है हमारे दर्शक मित्र श्रीमान अशोक गुर्जर जी का, जिन्होंने बहुत सारी पहेलियों की झड़ी लगा दी है। आपकी जानकारी के लिए हमें बतलाना चाहेंगे कि श्री अशोक गुर्जर जी स्वयं एक अच्छे विद्वान हैं और बहुत सारे प्रश्न जिनकी भाषा गुर्जर बंधुओं की अपनी बोलचाल की भाषा होती है, जिसमें बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं, आते हैं जिनका अर्थ मेरी समझ से में नहीं आता, तो अशोक जी ये मेरे मित्र मेरी सहायता भी करते हैं। इनकी मुझसे शिकायत है कि अभी तक मैंने इनकी किसी पहेली या प्रश्न को शामिल नहीं किया है, अतः आज मैंने इनके प्रश्न को प्राथमिकता दी है। तो मित्रों, उम्मीद करते हैं कि आप नाराज नहीं होंगे और आपका प्यार आपको आपके अपने चैनल को बराबर मिलता रहेगा। आपके प्रश्न का शब्दार्थ नहीं का मतलब नहीं, मानी का मानना, स्वामी का मतलब मालिक या पति, बाता का मतलब बात, सलाह, भार्या का मतलब पत्नी, सु का मतलब से, बन बैठी मतलब बन गई, माता का मतलब मां, अब क्या करे विधाता मतलब विधाता का मतलब विधना, ब्रह्मा जी भाग्य लिखने वाले भगवान ईश्वर। मित्र, आपने अपनी पहेली में रामायण का बहुत सुंदर प्रसंग लिया है। ये उस समय का प्रसंग है जब तेरहवें मनवंतर में श्री राम जी का नारद मुनि के श्राप के कारण और जब दो, दो शिवगणों को नारद जी के श्राप से रावण और कुंभकर्ण का जन्म मिलता है और रावण सीता माता का हरण करता है। भगवान के उस अवतार में श्री राम जी अपने छोटे भाई लक्ष्मण के साथ वन वन में सीता को खोजते हुए फिरते हैं और नर लीला दिखाते हुए पत्नी के साथ असीम प्यार में रोते हुए विलाप करते हैं। उसी समय भगवान शिव कुंभज ऋषि से मिलकर अपनी पत्नी सती के साथ उधर से ही निकलते हैं और भगवान राम की लीला देखकर राम जी को जब वो देखते हैं तो उनको साष्टांग प्रणाम करते हैं। साष्टांग प्रणाम का मतलब होता है धरती पर पूरी तरह से अपने शरीर को ढीला करके लेट जाने को, लेट करके जो प्रणाम करते हैं उसको साष्टांग प्रणाम कहते हैं। तो साष्टांग प्रणाम करते हैं, ये देखकर माता सती आश्चर्यचकित होती हैं और मन ही मन सोचती हैं कि इसका गोस्वामी जी ने बहुत बढ़िया वर्णन किया है कि शंकर जगत बंदे जगदीसा, सुर नर मुनि सब नावहि सीसा। तिन नृप सुतहि कीन्ह परनामा, कहि सच्चिदा नंद पर धामा। भये मगन छवि तासु बिलोकी, अजहु प्रीति उर रहती न रोकी। माता सोचती हैं कि इनको संदेह हुआ कि भगवान शिव जो पूरे विश्व में सबके वंदनीय हैं, ब्रह्मा विष्णु सहित जितने भी देवता हैं उनको प्रणाम करते हैं, और वो शिव, वो भगवान शिव एक राजा के लड़के को साष्टांग लेट करके प्रणाम करते हैं और उन्हें उन्हें सच्चिदानंद कहते हैं। सच्चिदानंद का मतलब सत और चित्त और आनंद तीनों जहां एक जगह हो वो सच्चिदानंद अर्थात भगवान ईश्वर। ये ऐसा कैसे है? उनके मन में शक हो जाता है। फिर सोचती हैं अगर सच्चिदानंद भगवान परम ब्रह्म है तो कि ब्रह्म जो व्यापक बीरज अज, सकल अनीह अभेद, सो की देह धरी होई नर, जाहि न जानत वेद। क्यों परम ब्रह्म परमात्मा जो विजन्मा है, अजन्मा है, अनी है, अबे अभेद है, जिसके बारे में पूरी सूचना, पूरी इंफॉर्मेशन तो वेदों को भी नहीं है, वो परम ब्रह्म परमात्मा मनुष्य का रूप रखेंगे, मनुष्य का रूप रख करके यहां घूम रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता। फिर सोचती हैं कि अगर परम ब्रह्म परमात्मा नहीं है तो ये विष्णु जी भी नहीं हो सकते, विष्णु जी भी तो उन्हीं के मतलब परम ब्रह्म परमात्मा ही जैसे हैं। तो विष्णु जो सुरहित नर तनुधारी, सो सर्वज्ञ जथा त्रिपुरारी।
खोजई सो खोजई सो की अज्ञ इव नारी, ज्ञान धाम श्रीपति असुरारी। अगर विष्णु जी भी होते, उन्होंने देवताओं को के हित साधने के लिए मनुष्य का रूप रखा होता, तो वो भी तो सर्वज्ञ हैं। जैसे जितनी पावर भगवान शिव के पास है, उतनी ही पावर भगवान विष्णु के पास है। तो वो अज्ञानियों, अज्ञ का मतलब अज्ञानियों की तरह एक नारी को खोजते हुए घूमते, ये बात बनती नहीं है, कुछ ना कुछ गड़बड़ है। लेकिन फिर माता सती ये भी सोचती हैं कि शिवजी तो सत्यम शिवम सुंदरम, शिव जी कभी झूठ नहीं बोलते, तो अब क्या करें। माता संदेह और पति के विश्वास के बीच में झूलने लगी और वो संदेह के घेरे में घूम गई। शिवजी ने उनको बहुत समझाया, किंतु उनकी शंका का समाधान नहीं हुआ। तो शिव जी बोले कि अगर मेरे कहने से भी, मेरे बताने से भी अगर आपकी शंका का समाधान नहीं हो रहा है, तो मुझे लगता है कि विधाता कुछ और चाहता है, तो जा करके आप परीक्षा क्यों नहीं ले लेती। सती माता परीक्षा के लिए जाती है और जहां से राम लक्ष्मण जी निकल रहे थे उसी मार्ग में सीता का रूप रख लिया और वहीं बैठ गई। अब जब उनको वो समझ रहे हैं कि मैं सीता के रूप में हूं, तो ये हमें कैसे पहचान पाएंगे, मनुष्य हैं ये तो तुरंत सीता समझ के मेरे पास आ जाएंगे। लेकिन भगवान तो परम ब्रह्म परमात्मा श्री राम, उन्होंने देखा और माता कह करके उनको प्रणाम किया और पूछ बैठे कि हे माता, आप इस विपिन मतलब जंगल में कहाँ अकेले घूम रही हो? भगवान शंकर कहाँ हैं, शिव जी कहाँ हैं? अब ये सुन करके जब उनको लगा कि हम तो पहचान लिए गए, तो स्त्रियों का जो सबसे प्यारा गहना है शर्म, तो वो शर्म और लज्जित होकर के अपना सिर नीचा करके और शिव जी की तरफ को चुपचाप चल पड़ती है। भगवान राम ने देखा कि माता दुखी हैं, तो उनको अपना कुछ प्रभाव दिखाया। माता ने आंखें खोली तो देखा कि चारों तरफ ऐसा कोई स्थान नहीं है जहां पर राम लक्ष्मण सीता राम जी बैठे हुए हैं। कितने ही हजारों ब्रह्मा विष्णु महेश उनकी सेवा कर रहे हैं। राम जी बैठे हुए हैं, सारे देवता ऋषि मुनि पता नहीं कौन कौन, चारों तरफ सिर्फ राम जी राम जी ही हैं। माता भय खा गई, आश्चर्यचकित होती हैं, आंख बंद करके उसी जगह बैठ गई। अब फिर आंख खोली तो देखा कुछ नहीं। फिर वो जाती हैं और भगवान शिव से झूठ बोलती हैं कि हे नाथ, मैंने तो कोई भी परीक्षा नहीं ली और आपकी तरह ही हमने भी उनको प्रणाम किया और हम वापस आ गए। लेकिन भगवान शिव तो सर्वज्ञ हैं कि तब देखियो शंकर धरि ध्याना, सती जो कीन चरित सब जाना। शिव जी ने देखा कि ये तो अनर्थ करके आ रही हैं, हमारी मां सीता का रूप रख करके ये वहां बैठ के आई हैं। इन्होंने तो महामाया जगत जननी माता सीता का रूप धारण कर लिया है, अतः ये अब मेरी इस जन्म में पत्नी के लायक ही नहीं रह गई। शिव जी ने उनका वहीं मन ही मन में त्याग कर दिया और उनको जब कैलाश पे जाते हैं तो उनको अपने सामने बैठाते हैं, जहां पर अपनी माता को बैठाया जाता है या अन्य को बैठाया जाता है, अपने वामांग में जगह नहीं दिया। तो इसके बाद आप सबको मालूम है कि उन्होंने माता सती ने कैसे अपने शरीर को छोड़ा था और फिर उनका पुनर्जन्म हुआ और वो पार्वती के रूप में दोबारा से शिव जी की भार्या बनी थी। तो आपके प्रश्न में स्वामी मतलब पति अर्थात शिव जी की बात नहीं मानकर सती जी ने जो शिव जी की भार्या थी, भार्या से उनकी माता बन गई, अर्थात पत्नी ने माता का स्वांग किया, अतः माता समान हो गई। उम्मीद करते हैं कि आपके प्रश्न का समुचित उत्तर मिल गया होगा। अस्तु, जय सिया राम।